नमस्कार, मेरा नाम है Himja pandey और मैं आपके लिए लेके आई हूँ आज Musical Buddies पर ये वीडियो। आप अपनी प्रोग्रेस को कैसे मेजर कर सकते हो, आप अपनी जो लर्निंग है उसका एनालिसिस कैसे कर सकते हो, आज वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। हालांकि एक वीडियो रिकॉर्डेड क्लास का ही एक सेगमेंट है, तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगेगा कि I am talking to the students, but आप बात पर फोकस कीजिएगा और आप कोशिश कीजिएगा कि आप उसको अपनी प्रैक्टिस में, अपनी लाइफ में इन्वॉल्व कर सकें।
So back to the topic. So ये टॉपिक भी मेरा इसीलिए आया because, um, मुझे कहीं ना कहीं ये चीज़ फील हुई, because जब मैं सीख रही थी या अभी भी जब मैं कुछ भी सीखती हूँ तो मेरे खुद के दिमाग में भी ये चीज़ आती है कि अरे यार इसका यूज़ क्या होगा, like why I need to learn this, है ना। मैं सीख रही हूँ, मैं जा रही हूँ क्लास में, पर क्या यूज़ है इसका, ठीक है। तो आपका भी ये सवाल होता होगा कि भाई मुझे एक महीने में मैंने जितने भी चीज़ सीखा तो दूसरे महीने में मुझे जो भी सीखने को मिल रहा है उससे क्या उसका रिलेशन है कि मैं आगे कंटिन्यू करूं, है ना। लाइक कन्विंस मी कि मैं क्यों कंटिन्यू करूँगा एक महीने बाद में भी, ठीक है। तो हम उल्टा चलते हैं, है ना। और हमारा सबसे एक प्राइम पर्पस क्या है, आप चैट बॉक्स में लिख के बताओ कि क्या आपका प्राइम पर्पस है कि आप म्यूज़िक सीखना चाहते हो, क्यों सीखना चाहते हो। Like the first question is this, क्या आप म्यूज़िक क्यों सीखना चाहते हैं? Because there are many reasons कि क्यों सीखता है इंसान। एक तो इंसान अपने शौक़ के लिए सीखता है, है ना, और कि भाई उसको फैमिली गैदरिंग में जाके सीखना, गाना गाना है, या फिर उसको कहीं पार्टीज़ में परफॉर्म करना है, या फिर है ना ऐसा लाइक ये नहीं हो कि भाई हम कहीं जा रहे हैं, है ना, we are in a group of people और सब लोग अपनी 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 एक खूबियाँ बता रहे हैं, I have nothing to से, और मुझे ऐसे एकदम ऐसे लेफ्ट आउट फील होता है कि यार मैंने कुछ तो किया ही नहीं जीवन में सिवाय काम के। इसलिए भी लीक लोग सीखते हैं, है ना। और दूसरा, अभी विजय जी ने बताया कि भाई खुशी के लिए सीखते हो आप लोग, है ना, कि आपको खुशी मिलती है, आपको शांति मिलती है, and you enjoy that. Because क्या होता है कि सुबह से लेकर शाम तक आप इतना काम करते हैं, काम करते हैं, काम करते हैं, and you are not able to like spend time with yourself, है ना। आप खुद से समय नहीं बिता पाते, कि आप खुद से बात नहीं कर सकते, तो इसीलिए आप वो एक घंटा निकालते हो कि भाई मैं इसलिए सीखूं, है ना। कुछ लोग हैं वो एज अ करियर देखते हैं कि भाई एज अ करियर आपको सीखना है, है ना। और कुछ लोग हैं जो कि बस इसीलिए सीखते हैं कि भाई ठीक है, हाँ, एटलीस्ट हम जो भी काम कर रहे हैं वो हम जान के करें और हम उस चीज़ को भूल ना पाएँ, इसलिए भी लोग सीखते हैं, है ना। तो इन सब का अब जैसे जो तो हॉबी वाला है उसके लिए वो प्रोसेस ये समझ लो 50 या 90% यूज़फुल नहीं है, ठीक है। बट जो करियर बनाना चाहता है उसके लिए ये जो प्रोसेस है वो 100% यूज़फुल है, है ना। और जो नॉलेज लेना चाहते हैं वो तो फिर इन सबसे टॉप पे है, because अगर आप नॉलेज ले रहे हो तो, तो आप सारी नॉलेज लो ना, आधी अधूरी या थोड़ी सी नॉलेज लेके क्या करोगे? अगर आपको नॉलेज ही लेनी, like if you want to be a good listener and you want to appreciate कि जो गा रहा है वो अच्छे से मैं सुन के और उसको समझ पाऊँ, है ना। अब जैसे अगर आप कोई काम कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आपने ऑफिस में सारा काम कर लिया एंड जो आपके मैनेजर हैं या जो आपके, अ, सुपरवाइज़र हैं वो उस काम को समझे ही नहीं, क्यों? क्योंकि उनको नॉलेज नहीं है, तो कैसा लगेगा आपको, है ना, कि अरे यार मैंने इतनी मेहनत करी, मैंने इतना सब अपना एफर्ट डाला और सुना ही नहीं। तो एज एन आर्टिस्ट उनको भी वो चीज़ फील होती होगी कि audience is not that capable enough कि भाई मैं, आ, कि वो मुझे समझ पाए या वो मुझे अंडरस्टैंड कर सके। इसलिए भी सीखना बहुत ज़रूरी है and that is very important. सबसे सारे आपके जो रीजंस है ना, उन सारे रीजंस से सबसे ज़रूरी चीज़ ही यही है कि आप जो चीज़ सीख रहे हो, जो नॉलेज ले रहे हो, उसको पूरी लो, टॉप से बॉटम तक और डेप्थ से लेके हाइट तक, है ना। तो अब हमारा जैसे, अ, सबका मन होता है, अब आप क्लासेस आपने ज्वाइन किए तो आपको ये तो लगे ना कि भाई मैं गाना गा सकूँ, भाई कुछ नहीं तो कम से कम इतना ही कर सकूँ कि मैं दो लाइन ही गा सकूँ, है ना। तो वो दो ला-, वो दो लाइन आप अच्छे से गा सको, है ना, उस समझ के गा सको, ठीक है। तो अब मान लीजिए एक महीने का जो आपका कोर्स था कि आपने लय ताल सीखी, या करंटली जो जो आप सीख रहे हो, आपने, आप थाट सीख रहे हो, आप लय ताल सीख रहे हो, आप मॉर्निंग रियाज कर रहे हो, ठीक है। तो मॉर्निंग रियाज से आपका क्या, अ, अच्छा होगा कि आपका गला अच्छा होगा तो आपकी आवाज़ अच्छी होगी, है ना। मॉर्निंग रियाज से आपका ये फ़ायदा है कि मेरे, मेरा गला और मेरी आवाज़ एकदम बेहतर हो जाएगी, ठीक है, जैसी अभी है उससे और बढ़ के हो जाएगी, है ना। तो ये आप चेक कर सकते हो। अब आप ये चेक कैसे करोगे? मान लो आज आपने एक गाना गाया है, एक लाइन आपने गाई है, ठीक है, पंद्रह दिन नियम से रियाज करो। और अगर वो, मैं वो पंद्रह दिन इसलिए बोल रही हूँ कि भले ही फिर वो पंद्रह दिन वाली जो प्रैक्टिस है वो आपकी तीन, अ, हफ्ते या तीन महीने में कंप्लीट हो रही है, पर वो पंद्रह दिन की प्रैक्टिस जो है ना, उसके बाद ही आप वो एक और लाइन वापस रिकॉर्ड करो। या तो वो पंद्रह दिन आप रेगुलर प्रैक्टिस कर लो, या वो पंद्रह दिन आप थर्टी डेज में कंप्लीट करो, या पंद्रह दिन आप वो सिक्सटी डेज में कंप्लीट करो, बट आफ्टर फिफ्टीन डेज वापस उस चीज़ का रिकॉर्ड करो कि भाई मेरी आवाज़ में क्या फ़र्क आया या मेरे गायन में क्या फ़र्क आया, ठीक है। और ये काम आप रेगुलर बेसिस पे करते जाओ। जब आपको वो, अ, प्रैक्टिस, सॉरी, जब आपको वो, अ, क्या बोलते हो उसको, वर्ड निकल गया मेरे दिमाग से, प्रोग्रेस दिखना बंद हो जाए, जब आपको वो प्रोग्रेस दिखना बंद हो जाए तब आप क्लास लेना बंद कर दो, है ना। क्यों? क्योंकि दिख ही नहीं रही है प्रोग्रेस। बट उसमें दो एस्पेक्ट्स हैं, your practice and your learning, है ना। From class you will get only learning, you will not get practice. अगर वो पंद्रह दिन आपने प्रैक्टिस करी है और आपने वापस उस चीज़ को रिकॉर्ड किया है तो तो आपको फ़र्क दिखेगा। पर आपने पंद्रह दिन क्लास तो ली, पर आपने पंद्रह दिन रिकॉर्ड, रिकॉर्ड नहीं किया या पंद्रह दिन आपने प्रैक्टिस नहीं करी, तो वो आपको चीज़ दिखेगी ही नहीं, है ना। तो अगर वो पंद्रह दिन आपका साल भर भी ले रहा है ना तो भी कोई बात नहीं, गिव it a time, है ना। बट वो फिफ्टीन डेज बाद या बीस दिन बाद आप जब अपना प्रैक्टिस वापस रिकॉर्ड करोगे, आपका गाना वापस रिकॉर्ड करोगे, तो आपको डिफरेंस ऑटोमेटिक दिखेगा, ठीक है। अब लय ताल वाली बात आ गई कि लय ताल को कैसे आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो और कैसे आप एग्जामिन कर सकते हो कि आपको आई है वो चीज़ कि नहीं आई है, कि आपने वो चीज़ सीखी है या नहीं सीखी है, ठीक है। तो उसका एक तो ये चीज़ है कि आप जो भी गा रहे हो, ठीक है, आप तबले के साथ गाने की कोशिश कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, लाइक आपकी वो चीज़ फुलफिल हो रही है कि नहीं हो रही है। फॉर एग्जाम्पल अगर अभी मैं आपको बोलूँ कि आप कहरवा लगाइए और कहरवा के साथ में आप पहला अलंकार गाओ, ठीक है, तो are you able to do that thing और नॉट? क्या आप फर्स्ट बीट पहचान पा रहे हो? क्या आप फिफ्थ बीट पहचान पा रहे हो? क्या आपको ये सुन के पता चल रहा है कि वो कहरवा है, है ना? तो अपने आप आपको वो पता चल जाएगा कि अरे यार पंद्रह दिन बाद तो मुझे पता ही नहीं चल रहा था कि वो कहरवा है कि नहीं, पर अभी मुझे पता चल रहा है। अंडरस्टूड कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ? सेकेंड चीज ये कि ये तो सिर्फ फर्स्ट फर्स्ट मंथ की बात है, है ना, जस्ट टू अंडरस्टैंड, ठीक है। अब सेकेंड चीज ये हो जाती है कि आप अगर <clears throat> कोई गाना सुनते हैं, ठीक है, क्या आप उस गाने में ताल ढूंढ पा रहे हैं? पर ये काम आपको तीन महीने बाद पता चलेगा। लाइक लय ताल के लिए मैं स्पेसिफिक आपको बता रही हूँ, it will take three months to identify कि आप किसी भी गाने में अपनी ताल या अपनी लय पहचान पा रहे हो या नहीं पहचान पा रहे हो, है ना। अगर पहचान पा रहे हो तो वो तीन महीने आपके वर्थ it थे प्रैक्टिस करने के लिए, और अगर नहीं पहचान पा रहे हो तो नहीं थे, है ना। नहीं थे तो फिर आपको ये भी देखना चाहिए दोनों एस्पेक्ट से कि आपकी प्रैक्टिस कितनी थी और आपकी लर्निंग कितनी थी। कि लर्निंग तो मेरी एटी परसेंट थी, but did I do practice? No, है ना। वो डेली चार्ट बनना चाहिए है, वो टिक मार्क्स होने चाहिए हैं कि भाई मैंने प्रैक्टिस करी and I have learned it, मैंने प्रैक्टिस करी and I have learned it. पूरे हफ्ते में आपको खुद पता चल जाएगा कि पूरे हफ्ते का मेरा क्या प्रोग्रेस था, है ना। आप ऐसे दीवार पे चार्ट लगा दो and try to make sure कि आप वो चार्ट में टिक करें कि yes I did the practice, even for fifteen minutes, yes I did.
है ना। भले रात को आप सो, पंद्रह मिनट सो, सोने से पहले आप करो प्रैक्टिस, बट करो, ठीक है। Now third thing ये कि आप अगर किसी स्वरों की प्रैक्टिस कर रहे हो, है ना, या आप, आपने, आप थाट पर हैं, काफ़ी लोग, है ना, आप थाट की प्रैक्टिस कर रहे हो, या आप तानपुरे पे भी जो आपकी क्लासेस हो रही हैं आप उस पर प्रैक्टिस कर रहे हो, या जो अलंकारों की प्रैक्टिस कर रहे हो, जो भी आप मॉर्निंग रियाज की प्रैक्टिस कर रहे हो, है ना, क्या आप आ, किसी को सुन के ये पहचान सकते हो कि भाई वो शुद्ध स्वर बज रहा है कि कोमल स्वर बज रहा है? भाई हम ऐसे ही तो ऐसे ही तो चीज़ों को एनालाइज करेंगे, या ऐसे ही तो हम हमारी परफॉर्मेंस देख पाएंगे ना कि वो बढ़ी या नहीं बढ़ी। करने से तो देखोगे आप। अब आप बैठे रहो और सोचो कि तीन महीने बाद तो मैं गा लूँगा, वो पॉसिबल ही नहीं ना। वो तीन महीने में आपको हर हफ्ते वो एक लाइन को गाना पड़ेगा टू सी the progress कि वो मेरा लाइन इम्प्रूव हुआ है या नहीं हुआ है, है ना। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल आप गा रहे हो पर, और मैं पहचान सकती हूँ उस चीज़ को कि नहीं आपने शुद्ध स्वर गाया और आपने कोमल गाया, है ना। तो मैं अगर गा रही हूँ तो आप भी पहचानने के काबिल होने चाहिए कि आपने वो किया या नहीं किया। अब वो काम आपका छः से आठ महीने या नौ महीने ले सकता है। एवरीथिंग हैज़ अ लिमिट ना, कि या टाइम टाइम ड्यूरेशन होता है सबका कि भाई इतने समय में आपको ये चीज़ आ जाएगी, करेक्ट। इसीलिए ये है कि भाई आप एक साल कम से कम म्यूज़िक को दो, है ना। कम से कम आप ऐसे आंख बंद करके छोड़ दो साइड में जो भी चीज़ है, बस यही है कि भाई एक साल मेरे को सीखना है, पर दोनों चीज़ें होनी चाहिए, your learning and your practice, ठीक है। कि वो एक साल में आपने सीखा तो बहुत कुछ, पर प्रैक्टिस नहीं करी। पर आप जिस जिसको सिर्फ एज अ हॉबी करना है तो वो भले ही थर्टी परसेंट भी प्रैक्टिस करे, कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना। जिसको सिर्फ नॉलेज लेनी है तो तो प्रैक्टिस ही ना करे तो भी उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना, क्योंकि उसको आगे कुछ सिखाना थोड़ी, उसको तो बस वो नॉलेज लेनी थी, ले ली उसने, कहीं यूज़ तो करेंगे नहीं हम उसको। लेकिन जिसको करियर बनाना है या जिसको, चाहे वो बड़ा हो चाहे वो छोटा हो, लेकिन एज अ आर्टिस्ट आपको अपने आप को देखना है, तो आपको वो दोनों बराबर करनी पड़ेगी। इनफैक्ट प्रैक्टिस वाला जो आपका परसेंटेज है वो बढ़ना चाहिए रादर देन लर्निंग, है ना। कि आप कितनी प्रैक्टिस कर रहे हो। अगर आप करियर बनाना चाहते हो तो आप प्रैक्टिस ज़्यादा करो, भले ही आप सीख कम रहे हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि सीखने के लिए तो उम्र पड़ी है, पर आर्टिस्ट बनने के लिए उम्र थोड़ी पड़ी है। वो तो आपको छः महीने में बनना है ना, वो तो आपको एक साल में बनना है, एक साल में भी आपको गाना कंपोज करना है ना, तो उसके लिए वो प्रैक्टिस वाला परसेंटेज आपको बढ़ाना पड़ेगा, है ना। फिर उसके लिए वो मैटर नहीं करता कि क्लास हुई कि नहीं हुई, मैं टीचर से मिला या नहीं मिला, मेरी प्रैक्टिस कितनी हुई मुझे ये देखना है। तो ये परसेंटेज चेंज होता रहेगा डिपेंडिंग ऑन your purpose कि भाई आपका पर्पस क्या है, आप क्यों सीखना चाहते हो, ठीक है।
अब उसके बाद में फिर हम आ जाते हैं कि ठीक है ये सब भी हो गया, ये सब भी आपने बताया, पर व्हाट इज़ ट्रू कि भाई सही क्या है, है ना। या आप बोलो कि मैं कर तो रहा हूँ प्रैक्टिस, है ना, और मैंने साल भर भी दे दिया, सब कुछ हो गया, पर फिर भी मैं वो गोल अचीव नहीं कर पाया, फिर क्या होगा बताओ? क्या इसका जवाब होना चाहिए? बोलो।
कमी रह गई हो।
करेक्ट, कमी रह गई होगी। क्यों? इसका कोई दूसरा ऑल्टरनेटिव है ही नहीं। उसका ऑल्टरनेटिव यही है कि वापस से शुरू करो और वापस वहाँ तक पहुँचो। जितनी बार गिरोगे उतनी बार आपको और हिम्मत मिल जाएगी कि आप उसको और कर सको, है ना। ये चीज़ है, क्योंकि ये कोई थ्योरेटिकल सब्जेक्ट नहीं है कि आप इसको पढ़ के याद करके और एग्जाम दे के डिग्री ले लो, कुछ नहीं होगा, है ना। आप चाहे कितनी भी डिग्री लेके आ जाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपके पास डिग्री नहीं भी हो ना, उससे भी फ़र्क नहीं पड़ता है। जो आप गा रहे हो आपका गला ही बता देगा कि भाई आपने कितनी प्रैक्टिस की है या आपका क्या है, है ना। और जैसे जो नॉलेज वाली बात है, अगर आप किसी भी सवाल का जवाब फैक्ट के साथ दे रहे हो, है ना, और आप उसको प्रूव कर रहे हो कि yes this is the truth, है ना, तो ही आप आप नॉलेजफुल हो ना। अगर आप पढ़ा पढ़ाया ज्ञान या रटा रटाया ज्ञान जो भी किताबों में लिखा है आपने line to line word to word याद कर लिया और आपने वो जाके किसी को सुना दिया, तो वो नॉलेज लेना नहीं हुआ ना। नॉलेज लेना क्या हुआ कि आज अगर आप मेरे से कोई सवाल पूछ रहे हो तो उसका जवाब मेरे पास है या नहीं है, उसी से मेरी नॉलेज पता चलेगी ना कि हाँ भाई आपके पास वो चीज़ है, है ना। समझ में आया आपको?
आशा करती हूँ कि आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा हो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे कुछ वीडियोस के लिए, एंड लाइक करें, शेयर करें अपने Musical Buddies में। कमेंट में बताइए कि आपको क्या लगता है कि कितनी बात में ये हकीकत थी और हम, हमको और क्या-क्या मेजर्स यूज़ करने चाहिए अपनी लर्निंग को या अपनी प्रैक्टिस को, अपनी ग्रोथ को एनालिसिस करने के लिए और इंक्रीज़ करने के लिए। धन्यवाद। Stay happy, stay musical, feel the beat.